दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आड़ का महीना शुरू हो चुका है और आड़ में पड़ने वाले किसी भी रविवार के दिन चार लौंग एक दीपक में डालकर आपको अपने घर में जला देना है। इस उपाय को करने से रातों रात आपके जीवन से निर्धनता और गरीबी भी दूर हो जाएगी और आपको महाकरोड़पति बनने से कोई रोक नहीं पाएगा। यह सत्य है कि जब कोई उपाय आप पूरी सच्ची श्रद्धा से करते हैं, विशेषकर लौंग का उपाय करते हैं, तो आप अपने जीवन में अधिक से धन को प्राप्त करते हैं और आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। देखिए, लौंग जो होती है यह शिव शक्ति का प्रतीक होती है। विशेषकर लौंग का उपाय अगर आप आषाढ़ के महीने में कर रहे हैं तो ऐसा समझ लीजिए रातों रात आपके जीवन में चमत्कार होता है और धन से जुड़ी समस्याएं बिल्कुल आपके जीवन से दूर हो जाती हैं। तो देखिए, पहले उपाय की बात करें उससे पहले आपको बता दें कि आड़ का जो महीना होता है, आषाढ़ के महीने में श्री हरि विष्णु का सबसे ज्यादा पूजन किया जाता है और उनसे जुड़े हुए उपाय किए जाते हैं। साथ ही साथ आड़ के महीने में महादेव का पूजन भी हम करते हैं और लौंग जो होती है यह शिव शक्ति का ही स्वरूप होती है। और laung ke upay अगर आप आड़ के महीने में करेंगे तो जल्दी से जल्दी यह उपाय सफल होते हैं और आपकी जितनी भी विश और मनोकामनाएं हैं उन्हें महादेव पूरा कर देते हैं। तो चलिए जान लेते हैं पहला उपाय जो है, चार लौंग दीपक में डालकर आपको अपने घर में किस जगह पर जलाना है और इस उपाय को कैसे करना है। तो देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर एक दीपक तैयार करना है। शुद्ध देसी घी का दीपक, गोल बाती उसके अंदर लगाएंगे रुई की, और इसी दीपक के अंदर आपने जो चार लौंग ली है, ठीक है ना, चार लौंग लेनी है, फूल वाली, एक भी लौंग टूटी हुई ना हो, वो चारों लौंग आपको इसी दीपक के अंदर डाल देना है। दीपक के अंदर डाल दी। अब यह दीपक आपको कहाँ जलाना है? अपने घर के मंदिर में शाम के समय में महादेव की कोई मूर्ति है, कोई प्रतिमा है, वहां पर आपको यह दीपक पहले रखना है, फिर भगवान गणेश का ध्यान करना है, फिर यह दीपक आपको महादेव की मूर्ति या फिर प्रतिमा के सामने अपने घर के मंदिर में शाम के समय में रविवार के दिन जला देना है। अब देखिए, जो महादेव हैं ना, ये इतनी जल्दी प्रसन्न होने वाले देव हैं कि अपने भक्तों की जरा सी पूजा से भी प्रसन्न हो जाते हैं। तो देखिए, जब आप दीपक जलाएंगे रविवार के दिन शाम के समय में, तब आपको थोड़ी देर वहीं पर बैठकर भगवान महादेव का ध्यान करना है, उनसे प्रार्थना करनी है, माता पार्वती का ध्यान करना है कि मेरे जीवन में जितनी भी निर्धनता है, गरीबी है, उसे आप दूर करना और हमेशा अपनी कृपा मुझ पर बनाए रखना। अब देखिए, ये उपाय आपको कितने रविवार करना है। ये उपाय आपको कम से कम पांच रविवार करना है।
और पांच रविवार के अंदर अंदर आप देखेंगे कि धन से जुड़ी जो समस्याएं बिल्कुल आपके जीवन से जा नहीं रही थी, आपके घर में पैसे की बहुत कमी हो रही थी, आप अपने जीवन में पैसे को लेकर बहुत परेशान थे, आपके जीवन से निर्धनता और गरीबी जो है वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। तो पहले उपाय की बात कर ली, अब जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। और जो दूसरा उपाय है ये आपके घर में फिजूल खर्ची को, को रोकने के लिए जो लोग कहते हैं कि हमारा पैसा बहुत बर्बाद होता है, धन की कमी लगातार घर में बनी रहती है, एक एक रुपए के लिए हम परेशान है, तो रविवार के दिन यह दूसरा उपाय कर लेना, फिर देखना कैसे आप अपने जीवन में अधिक से अधिक धनवान बन जाते हैं। देखिए कहीं ना कहीं अगर आपकी कुंडली में सूर्य कमजोर है, है ना, तो ऐसा समझ लीजिए कि निर्धनता और गरीबी कभी आपका पीछा नहीं छोड़ेगी। अब एक लाल फूल से आप अपनी कुंडली में सूर्य को मजबूत कर सकते हैं और अपने जीवन से हमेशा के लिए गरीबी को दूर कर सकते हैं। तो करना क्या है, आपको एक लाल रंग का पुष्प लेना है, तांबे के लोटे में जल भर लेना है, ठीक है ना। इसी तांबे के लोटे में जो जल भरा है इसी के अंदर एक लाल रंग का फूल डाल देना और थोड़ी सी रोली डाल देना। अब आप अपने घर में या फिर घर के आसपास जहां भी मंदिर हो या जहां से भी आप सूर्य भगवान को अर्घ दे सकते हैं, आपको सूर्य भगवान को अर्घ देना है और यह उपाय आपको पांच रविवार करना है। इससे आपकी कुंडली में सूर्य बहुत मजबूत हो जाएगा। जो पैसों की कमी घर में लगातार आ रही थी, लगातार बढ़ रही थी, आपके जीवन से पैसों की कमी दूर हो जाएगी, धन आना शुरू हो जाएगा, धन रुकना शुरू हो जाएगा और धन से जुड़ी समस्याएं बिल्कुल आपके जीवन से दूर हो जाएंगी। विशेषकर जो आपके घर में फिजूल खर्ची हो रही थी, आपका पैसा बर्बाद हो रहा था, इस तरह की समस्याएं कभी आपके जीवन में लौटकर नहीं आती हैं और रातों रात आप अपने जीवन में धनवान बनते चले जाते हैं। तो ये बहुत ही उत्तम उपाय है। जो लोग अपने जीवन में फिजूल खर्ची से बहुत परेशान हैं, उन्हें यह उपाय रविवार के दिन जरूर करना चाहिए। और वैसे भी देखिए, सूर्य भगवान की अगर आप पूजा अर्चना करते हैं, उनकी उपासना करते हैं, तो आपके जीवन में कभी भी पैसों की कमी नहीं होती है। आपको हर वह चीज मिलती है जो आप सोचते हैं, जो आपको चाहिए होती है और जो भी आपकी मनोकामनाएं होती हैं वो बहुत जल्दी पूरी होती हैं। अगर आप अपनी कुंडली में सूर्य को मजबूत रखते हैं। देखिए, जो हमारी कुंडली में सूर्य होता है, है ना, यह हमारे जितने भी ग्रह।
होते हैं, उन्हें ऊर्जा देने का काम करते हैं। अगर हमारी कुंडली में सूर्य ही कमजोर है तो हमारे और प्लानेट भी कमजोर हो जाते हैं, जिसके बाद बहुत सारी समस्याएं हमारे जीवन में बढ़ने लगती हैं। तो देखिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की, और तीसरा उपाय भी लौंग का है, और यह है आपके घर से नजर दोष को और नेगेटिव एनर्जी को दूर करने के लिए। देखिए बहुत सारे लोग हैं जिन्हें पता है कि घर में अगर नजर दोष है, नेगेटिव एनर्जी है तो अच्छा खासा घर भी बर्बाद हो जाता है। उस घर में पैसे की कमी हमेशा रहती है जहां पर नेगेटिव एनर्जी होती है या फिर कोई भी नकारात्मक ऊर्जा घर में हो। दूसरी चीज, उस घर में हमेशा कलेश देखने को मिलेगा। एक एक रुप के लिए लोग घर में परेशान रहेंगे, एक दूसरे से लड़ेंगे, झगड़ है ना कभी ना कभी किसी ना किसी व्यक्ति से पैसा उधार लेना, ऐसी समस्याएं भी जीवन में आती रहती हैं। अगर आपके घर में कहीं ना कहीं नेगेटिव एनर्जी है या नजर दोष घर में है, क्योंकि घर को नजर दोष लग जाए, व्यक्ति को लग जाए, तब भी व्यक्ति के जीवन में निर्धनता छाने लगती है और गरीबी आने लगती है। अब इसे दूर करने के लिए सबसे उत्तम उपाय होता है लौंग का करना क्या है। पांच साबुत लौंग आपको लेनी है, एक कपूर लेना है, ठीक है ना। और यह पांच लौंग एक कपूर आपको अपने घर में किसी भी ऐसे स्थान पर जलाना है जहां पर थोड़ा सा अंधेरा रहता हो। कोई भी जगह आपके घर में ऐसी हो जहां अंधेरा रहता हो, वहां जला दे शाम के समय में, और इसका धुआं जो होगा वो अपने सारे घर में आपको अच्छे से दिखाना है। बस इतना उपाय आप रविवार के रविवार कर लें। तीन से चार ही रविवार आपको यह उपाय करना है और उसके बाद आप देखेंगे कि आपके घर का क्लेश भी दूर हो जाएगा। जो आपके घर में पैसों की कमी आ रही थी वो भी दूर हो जाएगी। आपके घर में जो लोग एक दूसरे से लड़ रहे थे उनके साथ प्रेम भाव भी बनने लगेगा और बिल्कुल आपके जीवन में ऐसा नहीं होगा आपको कि पीछे मुड़कर देखना पड़े। हमेशा आप अपने जीवन में आगे जाते हैं और हमेशा आप अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करते हैं। तो बहुत ही उत्तम उपाय है रविवार के दिन का यह उपाय करने से आप अपने जीवन के बड़े बड़े संकटों को बहुत आसानी से दूर कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो सोचते हैं कि लौंग क्या ही करेगी, लेकिन लौंग साधारण नहीं होती है, शिव और शक्ति का स्वरूप होती है। तो हमेशा लौंग के उपाय आपको करते रहना चाहिए, जिससे कि आपके घर में हमेशा सकारात्मक ऊर्जा बढ़े, पॉजिटिव एनर्जी बढ़े और कभी भी आपको अपने जीवन में गरीबी का सामना ही ना करना पड़े। तो शिव शक्ति का स्वरूप लौंग जो होती है ना, यह महादेव को बहुत जल्दी प्रसन्न करती है और आषाढ़ के महीने में उपाय करने से विशेषक आपको महादेव का आशीर्वाद मिलेगा। तो यह उपाय आप जरूर करें। तो देखिए बहुत अच्छे से आपको उपाय समझाने का और बताने का प्रयास किया है। अगर फिर भी आपको कुछ नहीं समझ आया हो, कुछ भी आपको पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो देखिए वीडियो को लाइक करके ही जाएं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं, और बेल आइकन को ऑल पर करना ना भूलें जिससे कि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो देखिए कमेंट सेक्शन में जयकारा भी जरूर लगाना है, आपको हर हर महादेव लिखकर जाना है।